नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ खस्ता, क्रिस्पी, क्रंची और टेस्टी mathri की रेसिपी। इसे आप बहुत आसानी से बना पाएंगी। वीडियो फुल वॉच करिएगा, आपको बहुत ही आराम से ये रेसिपी बनानी और बहुत अच्छे तरीके से आ जाएगी। इसे बनाना बहुत ईजी है और इसे हम बनाएंगे जौ के आटे से। जौ के आटे से फ्रेंड्स ये बहुत ही खस्ता बनती है और इसे आप जब चाहें तब बना के चाय के साथ इंजॉय कर सकती हैं या जैसे आपकी मर्ज़ी हो वैसे इसे आप खा सकती हैं। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने दो कटोरी भर के जौ का आटा ले लिया है। आप जौ के आटे की जगह गेहूं का आटा, मैदा किसी भी चीज़ से बना सकती हैं। और इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, छान लेंगे। जौ के आटे में भूसी बहुत ज़्यादा होती है फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत बड़ी बड़ी होती है, इसलिए इसे छानना बहुत ज़रूरी है। इसको हम अच्छे से छान लेंगे। छानने के बाद मैंने उसमें डाला है एक चम्मच कलौंजी, और जितना कलौंजी है उतना ही मैंने डाला है इसमें अजवाइन। अजवाइन को हम क्रश करके डालेंगे। साथ में डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक। नमक बहुत ज़्यादा mathri में अच्छा नहीं लगता है, इसलिए नमक हिसाब से ही आप डालिएगा। और सबको करेंगे बहुत अच्छे से मिक्स। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारा नमक और सारी चीज़ें सब तरफ अच्छे से मिल जाए। उसके बाद हम मोयन के लिए डालेंगे घी। मैं देसी घी डाल रही हूँ, आप इसकी जगह तेल का भी यूज कर सकती हैं। मैंने ढाई चम्मच घी डाला है, आप इससे कम भी डाल सकती हैं, ये थोड़ा सा ज़्यादा है। आप दो चम्मच डालेंगी तो बहुत ही परफेक्ट बनेगा ये। और खस्तापन तो बहुत अच्छा आता है। सबको अच्छे से हम कर देंगे मिक्स हाथों से रगड़ते हुए, और अच्छे से हम इसको आटे में मिला देंगे घी को, ताकि एक एक दाने पे अच्छे से घी लग जाए। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और उस देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है और इसका लड्डू बनने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक डो बना लेंगे। जौ का आटा थोड़ा सा पानी ज़्यादा लेता है, तो इसलिए आप देख लीजिएगा कि कितना पानी अब लग रहा है, उस हिसाब से आप डाल के और इसका बहुत अच्छे से मसल मसल के डो बना लीजिएगा। डो ना बहुत ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा नरम होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए डो। तो ये mathri बहुत ही अच्छी बनेगी। डो को क्या करेंगे हम रख देंगे दस मिनट रेस्ट के लिए। दस मिनट रेस्ट के बाद इसको फिर हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको हम थोड़ा सा नीट कर लेंगे। ये देखिए डो बहुत ही अच्छा बना है। अब इसके हम क्या करेंगे, इसके लिए एक लेई बनाएंगे जो हम बीच में लगाएंगे इसकी, कि ताकि इसकी परतें अच्छे से खुल सकें। जो हम mathri बनाएंगे ना, उसकी परतें अच्छे से खोलने के लिए इसको बनाना बहुत ज़रूरी है।
मैंने लिया है एक चम्मच मैदा लिया है, आप जौ का आटा भी ले सकती हैं। और उसमें एक से दो चम्मच हम डालेंगे तेल, घी या फिर रिफाइंड ऑयल, जो भी हो डाल के एक अच्छा सा मिक्स बना लेंगे इसका। जैसे ले ही नहीं होती, गोंद जैसे होता है ना, सेम वैसे ही बन जाएगा ये। और इसके बाद क्या करेंगे, साइड में उसको रख देंगे। और जो आटा हमने बनाया है ना, उसके तीन भाग कर लेंगे, चार भाग जितना हो सके, जितना आपके पास हो आटा उस हिसाब से आप देख लीजिएगा। और एक बड़ा सा पेड़ा उसमें से ले लेंगे और उसको दबाते हुए अच्छे से हाथों से हम एक चकले की शकल का बना लेंगे। और उसको क्या करेंगे, बेलन की सहायता से उसको हम बेल लेंगे। ये बेलते समय फ्रेंड्स बहुत फटता है, अगर आप गेहूँ के आटे का यूज़ कर रही हैं तो इतना नहीं फटेगा, इसकी किनारियाँ इतनी नहीं फटती हैं। अगर आप जौ के आटे का यूज़ करेंगे तो इतना ही वो फटेगा। तो कोई बात नहीं, क्योंकि हम इसको गिलास से कट करेंगे या किसी भी आप शेप में इसको कट कर सकती हैं। आपके पास कुकी कटर हो तो उससे आप कट कर लीजिएगा। तो मैं गिलास, छोटी गिलास है उसी से कट कर रही हूँ फ्रेंड्स। कट करने के बाद जो एक्स्ट्रा डो है उसको हम हटा लेंगे और क्या करेंगे, उठाएंगे इसमें से एक पूड़ी। देखिए कितनी पतली बनी है, ना बहुत ज़्यादा पतली है ना बहुत ज़्यादा मोटी है। उस पर हम लगाएंगे वो जो मिक्स मिक्स मिक्सचर हमने बना के रखा था ना, वो अच्छे से उंगलियों से चारों तरफ फैला के हम लगा देंगे और इसको हम हाफ फोल्ड कर देंगे। हाफ फोल्ड करने के बाद दूसरी साइड भी लगा के फिर हम उसको फोल्ड कर देंगे और इसे किनारे पे थोड़ा सा दबा देंगे, हल्का सा दबाएंगे फ्रेंड्स, अगर नहीं दबाएंगे तो ये तेल में जाते ही खुल जाएगा। एक और मैं आपको बना के दिखा रही हूँ, ये देखिए मैंने थोड़ा सा उसमें गाढ़ा था तो इसलिए थोड़ा सा उसमें और ये सरसों का तेल मिला लिया है, तो इसलिए थोड़ा सा पीला दिख रहा है। तो इसको देखिए ऐसे फोल्ड करके और किनारे पे थोड़ा सा हल्का सा दबा देंगे ताकि ये तेल में जाने के बाद खुले नहीं। और इसी तरह हम सारा बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारा बना के रेडी कर ली हूँ। अब गैस पे चढ़ाएंगे हम कढ़ाई को। कढ़ाई चढ़ाने के बाद उसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप सरसों के तेल में भी इसको तल सकती हैं। और इसको हम क्या करेंगे, गरम, एक देखिए छोटी सी गोली मैं डाल के देख रही हूँ, बुलबुले उठने स्टार्ट हो गए हैं। इसी टाइम पे हम डाल देंगे इसको जो हमने बनाई हुई है mathri, धीरे धीरे करके। जैसे हम कचौरियाँ तलते हैं ना, सेम वैसे ही तलना है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे अब मत तलिएगा, नहीं तो ये अच्छे से खस्ता नहीं होंगी और कच्ची रह जाएंगी। और जब एक तरफ से हल्का सिक जाए तभी हम इसमें चम्मच या कोई चीज़ लगाएंगे, नहीं तो ये तेल में ही टूट जाएगी। तो ऐसे हम अच्छे से उलटते पलटते हुए तल के गोल्डन ब्राउन कर लेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आई हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो फुल वॉच करिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही हो तो लास्ट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और सब्सक्राइब चैनल को अगर करेंगी तो ऐसी ऐसी बहुत सारी मैं अच्छी अच्छी रेसिपी लाती रहती हूँ।
तो इस तरह हम गोल्डन ब्राउन करके और सारा तल के हम निकाल लेंगे। और तल के निकालने के बाद हम उसको किसी छन्नी में या छेद वाले बर्तन में रखेंगे, जिससे नीचे से भी हवा लगती रहे और वो क्रिस्पी बना रहे। इसी तरह देखिए सारा तल के मैं निकाल ले रही हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी snacks बना है। इसे आप इंजॉय कर सकती हैं चाय के साथ, शाम की चाय के साथ, या फिर आपकी जब मर्ज़ी हो तब इसको बनाइए, खाइए और इंजॉय करिए। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ तोड़ के। अभी तो ये गर्म है फ्रेंड्स, अभी ठंडा होगा तो और खस्ता ये हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही खस्ता बना है। ये देखिए आप चाहे जिस शेप का इसको बना सकती हैं, मैं दो तीन शेप दिखा दी हूँ इसमें। आप जिस चाहे उस शेप का बनाइए, इंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को।